दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे meen love rashifal मार्च 2024। मार्च का महीना मीन राशि वालों आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप के लिए कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। लव राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें बस उन्हें। अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोस्तों मार्च के महीने में जो गोचर में घटनाएं हो रही हैं उनको बताते हैं, उसके बाद में हम लव राशिफल पे ही सीधा आते हैं। गोचर में जो घटनाएं हैं, पहली घटना है 14 मार्च को मीन में सूर्य का प्रवेश होना, 15 मार्च को कुंभ में मंगल का जाना और 7 मार्च को कुंभ में शुक्र, 7 मार्च को मीन में बुध और 26 मार्च को फिर से बुध परिवर्तन मेष में होगा। ये कुछ विशेष घटनाएं हैं जिनके आधार पर हम आपको बताने वाले हैं कि आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपके रिलेशनशिप में क्या बदलने जा रहा है। तो सबसे पहले आपको गोचर फल तो बता ही दिया है, एक बात और बता दें कि आप में से बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं कि आपकी नेगेटिव बातें तो नेगेटिव बातें तो हमारे साथ में बिल्कुल मैच कर जाती हैं हमेशा, पर पॉजिटिव जब बोलते हैं तो मैच नहीं होती है। उसका मतलब ये है कि आपकी लाइफ में नेगेटिव ही नेगेटिव चीज़ें चल रही हैं। अब जब नेगेटिव गोचर में भी होगा तो आपके साथ मैच तो करना ही है। मतलब आपकी लाइफ में अगर जो मैंने पॉजिटिव राशिफल बताया और वो मैच नहीं किया तो इसका मतलब ये है कि आपको जो कष्ट मिल रहे हैं, आपकी जो प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ में चल रही हैं, वो गोचर कुंडली के अनुसार नहीं चल रही, वो आपकी जन्म कुंडली के अनुसार चल रही हैं। और जन्म कुंडली की प्रॉब्लम्स जन्म कुंडली अध्ययन यानी कि आपकी love reading कराने के बाद में ही सॉल्व हो सकती हैं। तो उसके लिए पर्सनल कंसल्टेशन आपको लेना होगा और उसी से आपकी समस्या का हल निकल के आएगा या समस्या कब समाप्त होगी ये पता चल पाएगा। इसलिए फिर आपको गोचर फल यानी कि राशिफल देखने का बहुत ज़्यादा मतलब नहीं बनता है। अगर आपके साथ में केवल नेगेटिव बातें मैच कर रही हैं और पॉजिटिव मैच करती ही नहीं है तो आपको एक बार पर्सनल रीडिंग ज़रूर लेनी चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं लव राशिफल। सबसे पहले सिंगल लोगों की बात करते हैं, जो बिल्कुल सिंगल है उनके लिए क्या स्थिति रहने वाली है, बहुत ही शॉर्ट में आपको बताते हैं। <clears throat> सबसे पहली स्थिति आपके द्वितीयेश और तृतीयेश यानी मंगल शुक्र दोनों की स्थिति जो इस महीने दिखती है उसमें ये पता चलता है कि आपकी लाइफ में कोई व्यक्ति आने वाला है, बहुत ज़्यादा खर्चे करेगा, आपको खर्चों से इम्प्रेस करेगा, आपको टाइम भी देगा और बहुत महंगे महंगे गिफ्ट भी देगा, आपको फाइनेंशियली सपोर्ट भी करेगा। उसके साथ में आप बहुत ज़्यादा इंगेज हो जाएंगे और अधिक संभावना है कि आपको 7 मार्च से 30 मार्च के समथिंग में। बीच में कभी भी उससे बहुत लगाव, बहुत अटैचमेंट, बहुत प्यार हो सकता है और आप बहुत आगे तक बढ़ जाएं उस रिश्ते में, ऐसा भी हो सकता है। वहीं हम बात करें एक तरफा प्यार की, अगर एक तरफा प्यार में थोड़ी बहुत गलतफहमियां बन सकती हैं, आपकी बातचीत अगर उनसे होगी तो थोड़ा सा उन्हें कुछ आपके बारे में आपके बारे में कुछ गलतफहमी हो जाए और वो धीरे धीरे सॉल्व हो जाए, लेकिन महीना ठीक रहेगा। अगर हम बात करें लव लाइफ की, तो लव लाइफ में बहुत ज़्यादा झगड़े वाद विवाद होंगे और आपके पार्टनर आपकी बिल्कुल बात नहीं मानेंगे। बहस झगड़े तो हद से ज़्यादा होने लगेंगे। अगर सही और सटीक चीज़ देखी जाए तो मंगल की स्थिति और शुक्र की स्थिति ये दिखाती है कि कोई थर्ड पार्टी, इस वजह से वो आपको छोड़ना चाहते हैं। हकीकत बात तो ये है, बाकी आप कुछ भी सोचें। और इसीलिए वो ब्रेकअप चाहते हैं, इसलिए वो आपको इग्नोर कर रहे हैं, इसीलिए उनका व्यवहार बदल गया है। अगर आप कुछ ही दिन पहले उनसे मिले हैं तो उनका बिहेवियर पूरी तरह से चेंज होगा और अलग ही बर्ताव वो कर रहे होंगे आपके साथ में, और इससे आपकी लव लाइफ में आपको ये साइन मिल जाएगा कि अब आपका अलग होने का समय आ गया है या वो अलग होना चाहता है, वो मूव ऑन करना चाहता है। अब बात करते हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की। नो कॉन्टैक्ट में गलतफहमियां बनेंगी और गलतफहमियां क्यों ना बने, क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम्स ही इतनी ज़्यादा हो गई हैं। हालांकि ब्रेकअप जो आपका हुआ है उसमें कोई ना कोई थर्ड पार्टी की स्थिति तो है, लेकिन अब वो थर्ड पार्टी कोई आपका अपना है ऐसा आपको पता चल सकता है और इससे आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। तो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति अच्छी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन 26 मार्च के बाद में कुछ संभावनाएं हैं कि आपको कुछ अच्छी स्थिति या कुछ पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी देखने को मिल सकता है। अगर हम मैरिड लाइफ की बात करते हैं तो मैरिड लाइफ में आपके बुध ही सप्तमेश बनते हैं और वो पीड़ित जड़त्व दोष की स्थिति, तो 7 से 26 मार्च स्थिति खराब रहेगी, उसके अतिरिक्त फिर भी ठीक रहेगी। लेकिन सबसे ज़्यादा ये होगा, खास करके अगर आप महिला हैं तो आप अपनी गलती पे गलती करते जाएंगे और इससे अपनी मैरिड लाइफ को पूरी तरह से बर्बाद कर लेंगे। कोर्ट कचहरी तक भी नौबत पहुंच सकती है और बदनामी अलग फैमिली की, ये भी स्थिति बन रही है। तो आपकी मैरिड लाइफ तो बहुत ख़राब है। अगर हम एक्स्ट्रा मैरिटल की बात करते हैं, वहाँ पर बहुत प्यार मिलेगा, बहुत एंजॉय मिलेगा। लिव इन में रहते हैं वहाँ पर बहुत सारी केयरिंग मिलेगी आपको, पार्टनर से बहुत प्यार मिलेगा, खर्चे बहुत करेंगे और बहुत ज़्यादा आपकी स्थिति मज़ेदार रहेगी पूरे महीने। लेकिन एक्स्ट्रा मैरिटल में अभी अगर आप बहुत हाई पोजीशन पे हैं और आप चाहे वो अर्थ वाइज यानी कि आपकी इनकम वाइज आप या बहुत कोई पद अधिकारी वाइज आप बहुत अच्छी स्थिति में हैं या दोनों तरीके से बहुत अच्छी स्थिति में हैं और दोनों लोग ही अच्छी स्थिति में यानी कि सेम पोजीशन पे हैं, तो वहाँ पर आपके लिए आपका पार्टनर बहुत बड़ी एक तरह से बुरी विपता लेकर आने वाला है, बहुत बड़ी समस्या लेकर आने वाला है। वो अनजाने में वो समस्या लेकर आ जाएगा और आपको समझ नहीं आएगा आप क्या करें, और दोनों लोग इससे परेशान होंगे। दोनों लोग हो सकता है कि कोई अच्छी जॉब या पोजीशन, चाहे वो खास करके आप लॉ के फील्ड में हो, बड़े वकील हों या जज हों, मतलब आपकी समाज में एक प्रतिष्ठा, सम्मान है और एक फेम भी है आपको, तो उसमें आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है कि आप खबरों में बन जाएं। अगर आप फिल्म स्टार हैं खास करके, तो आपका अगर एज गैप बहुत ज़्यादा है, उसमें भी आपकी जो फ़ोटोज़, वीडियोस इत्यादि कुछ भी ऐसा इधर उधर प्रचारित प्रसारित हों और इससे जो बातें फैलें, उससे आपको बड़ा ही अनकंफर्टेबल और डर जैसी स्थिति भी देखने को मिले और आप ही गलत ज़्यादा साबित हों, आपको ही डिप्रेशन ज़्यादा हो, सामने वाले को थोड़ा कम हो, ऐसी स्थिति हो सकती है। तो आप ऐसे किसी क्षेत्र में हैं जहाँ बहुत ज़्यादा फेम है आपको या बहुत ही प्रतिष्ठित हैं व्यक्ति आप, और आपको डर लगता है कि कहीं सम्मान ना चला जाए, तो बच के रहिएगा, खास करके आपके सात से छब्बीस के बीच में, या फिर मैं ये कहूँगा पूरे ही महीने। तो दोस्तों यह था आपका लव राशिफल। अब जानते हैं तीन राशियों के नाम। अगर इन तीन राशियों के पार्टनर आपके किसी भी रिलेशनशिप में हैं तो आपके लिए ये महीना लकी बन जाएगा और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। पहली राशि है मेष राशि, दूसरी राशि है वृश्चिक राशि और तीसरी राशि है स्वयं मीन राशि। अगर इन राशियों के पार्टनर हैं तो डरने की कोई बात नहीं। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।